हेलो वेलकम बैक दोस्तों, मैं यह वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है, इसलिए मैं कमेंट नहीं कर पा रहा हूँ, इसलिए मैं यह वीडियो बना दे रहा हूँ। बहुत सारे कमेंट्स आए हैं जिनको अभी तक पता नहीं है कि क्या क्या करना है, तो उसी पे मैं वीडियो बना रहा हूँ, जो कि आप लोगों का ही सवाल है। क्योंकि मैं थोड़ा आजकल बिजी रह रहा हूँ, इसलिए मैं किसी का कॉल भी रिसीव नहीं कर पा रहा हूँ और नहीं कमेंट का जवाब दे पा रहा हूँ। लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि सभी लोगों का जवाब दे सकूँ। तो चलिए मैं कुछ लोगों का सवाल किए उनका जवाब दे दूँ, वो कमेंट किए वीडियो में उन्हीं का जवाब दे दूँ। तो पहला है, सर मैंने अभी तक golden forest का ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पोस्ट नहीं किया है, मुझे कहाँ पोस्ट करना है और साथ में क्या भेजना है। देखिए अभी इनको पता ही नहीं है। और दोस्तों अभी तक आपने study with kalim को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मैं इनको बताना चाहूँगा, ये है विनोद कुमार पांडे, तो इनको मैं बताना चाहूँगा फॉरेस्ट ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पोस्ट नहीं किया है। तो पहले तो आप क्लेम करिए, अगर क्लेम नहीं होता है, अकाउंट इनवैलिड बताता है, आप क्लेम करिए और अकाउंट इनवैलिड बताता है तो आप मेरे व्हाट्सएप ग्रुप से उसका एड्रेस और जो लेटर है उसका सैंपल लेकर के आप उनके एड्रेस पे बाई पोस्ट भेज दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, तीस परसेंट और मिलेगा कि नहीं और इंटरेस्ट मिलेगा कि नहीं, इंटरेस्ट मिलेगा तो कितने ईयर का मिलेगा, प्लीज़ कमेंट। तो इनको अभी तीस परसेंट की पड़ी है, तो अभी तो सत्तर परसेंट ही नहीं आया है सभी लोगों का। जब सत्तर परसेंट आ जाएगा तो आपका तीस परसेंट के बारे में कोई न्यूज़ आएगा तो मैं जल्दी बता दूंगा, आप बेफिक्र रहें। अगला है कि भाई जी इसमें किसी भी डॉक्यूमेंट का फ़ोटो कॉपी या हार्ड कॉपी जमा करना है क्या, क्लियर कर दे। तो अभी हम, मुझे तो पता ही नहीं है क्या बोलना चाह रहे हैं। इसमें भी डॉक्यूमेंट या फ़ोटो कॉपी आपके पास कुछ नहीं, आपने golden forest में पैसा जमा किया है और उसका रिसिप्ट है तो उसमें अकाउंट नंबर होगा, उसी से क्लेम होगा। अगर आपका अकाउंट नंबर इनवैलिड बता रहा है तो आप उनको बाई पोस्ट उनके एड्रेस पे भेज देंगे, तो उसके बाद कोई न्यूज़ आएगा तो मैं बता दूंगा। अगला क्वेश्चन है कि इन्होंने लिखा है thanks sir मेरे क्वेश्चन का आंसर देने के लिए, तो आपको भी thanks. और इन्होंने दूसरा एक क्वेश्चन किया है, सर एक क्वेरी और है सर, हमारी तीन अलग-अलग इन्वेस्टमेंट थी तो एक ईमेल डाल सकते हैं? बिल्कुल, आप एक ईमेल से कितनों भी कर सकते हैं, एक ईमेल से सौ, दो सौ, तीन सौ, मैं एक ही ईमेल से सभी लोगों का किया था। अगला क्वेश्चन है, माय वाइफ का नाम ठाकरी देवी था, अब चेंज हो गया है, अब राधिका देवी है। हम भी करवी कंप्यूटर को मेल किया परंतु को, कोई जवाब नहीं मिला। एक्चुअली मैं बता दूं कि कभी वो लोग जवाब देते हैं, कभी नहीं जवाब देते हैं। तो आप एक दिन गैप करके फिर उनको मेल करिए, आपको जवाब मिल जाएगा। ईमेल में आपको क्या करना है कि क्लेम स्टेटस का स्क्रीनशॉट और एफिडेविट या आधार कार्ड जो भी हो या मैरिज सर्टिफिकेट हो, आप लगा दीजिएगा और उनको मेल कर दीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, सर जिन लोगों ने 2006 में अपनी फॉर्म जमा नहीं किया है उनका फॉर्म नेट नेट से मैच नहीं हो रहा है, उसके लिए क्या करें? देखिए मैच नहीं हो रहा है ये तो मैं नहीं बता सकता हूँ। अगर मिस मैच हो रहा है तो उसका तो वो तो आप एफ ट्वेल्व जो कि मैं एक वीडियो बनाया हूँ एफ ट्वेल्व के कैसे आप मिस मैच का सॉल्यूशन कर सकते हैं, वो वाला वीडियो देख सकते हैं। अगर अकाउंट इनवैलिड है तो बाई पोस्ट भेजना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, सर 200 वाली आरडी का क्या होगा? मनी अमाउंट 200 बता रहा है, भरा है और मेरे 140 आरएस आए हैं, 200 वाली आरडी का क्या होगा? तो आपने मुझे समझ में आ रहा है कि आप ज़्यादा पैसे जमा किए हैं, लेकिन आपका आप उनको मेल करिए और जो लास्ट वाला रिसिप्ट है पूरा जोड़ जाड़ को उनको मेल करिए कि मैंने इतना जमा किया, और लास्ट फर्स्ट और लास्ट वाला रिसिप्ट भी उनको भेज दीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, मंथली वाले कागज़ ऑनलाइन नहीं जा रहे हैं, अब क्या करें? तो आप उनको बाई पोस्ट भेज दीजिए। सर मेरे पास सिर्फ मेरा, और आप लोग कुछ भी कोई भी ईमेल या कमेंट कर रहे तो आप ऐसा लिखे कि मुझे समझ में आ जाए। अब यही मुझे तो समझ ही में नहीं आ रहा है कि मंथली वाले कागज़ ऑनलाइन नहीं जा रहे, मतलब क्या समझ ही में नहीं आ रहा है। सर मेरे पास सिर्फ मेरा एजेंट आईडी है, क्या मेरे को पैसा मिलेगा कैसे? कृपया कृपया रास्ता बताएँ, क्योंकि फ़ोन मेल सभी करके ट्राई किया हूँ। अगर आप एजेंट है, आपके पास आपने पैसा बहुत ज़्यादा जमा किया है तो आप चंडीगढ़ जा कर के अपना अकाउंट और नंबर ले सकते हैं, या मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाया है उसमें आपको देखने को मिल जाएगा, उसमें मैंने एक नंबर दिया उस पर कॉल कर सकते हैं, वरना और कोई तरीका नहीं है। और इन्होंने लिखा है ऐड मी इन ग्रुप, तो आप लिंक पे जाकर क्लिक करके आराम से ऐड हो सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, सर मैंने बैंक होल्डर नेम शिल्पी की जगह शिल्पी देवी लिख दिया है, जिस कारण पेमेंट नहीं आया है। मैंने कर्वी को मैं ईमेल किया था, जिसका पंद्रह दिन पहले वो रिप्लाई भी कर चुके हैं, लेकिन अभी तक पेमेंट नहीं आया है। पेमेंट फाउंड नहीं हुआ है, ना ही क्लेम स्टेटस में करेक्शन हुआ है। देखिए आप फिर से उनको मेल करिए, आपको पैसा आ जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि मैंने दस हज़ार भरा था उन्नीस सौ पंचानवे में, लेकिन अब तक कुछ रिटर्न नहीं हुआ है। अभी तो क्लेम हो रहा है, अभी क्लेम आप करिए और ज़रूरी आपका भी पैसा मिल जाएगा। और एक कमेंट आया, sir account number on digit, sir account number one digit गलती के चलते दूसरों का अकाउंट में पैसा चला गया, मैं क्या करूँ, पैसा मिलेगा कि नहीं? जब दूसरे के अकाउंट में चला गया तो पैसा तो नहीं मिलेगा, और ये दूसरे के अकाउंट में जा ही नहीं सकता है, क्योंकि अगर नाम मैच नहीं कर रहा है तो वो लोग अकाउंट में पैसा नहीं भेज रहे हैं, तो ये पैसा नहीं गया होगा, आप उनको मेल कर दीजिए। और एक क्वेश्चन है, ब्रदर थैंक्स, आपके सारे वीडियो देखा देखकर मेरा golden forest से पैसा आ गया, थैंक ब्रो। तो चलिए आपका पैसा आ गया, उसके लिए थैंक यू. मैंने उन्नीस सौ तिरानवे में एक हज़ार आर एस डिपॉजिट किया हूँ, पच्चीस ईयर्स के बाद दो लाख बाईस हज़ार रुपये मिल मिलना था, मैंने ईमेल भेज दिया हूँ, कब तक मिलेगा? तो आपको मैं बता दूँ कि आपने एक हज़ार रुपये जमा किए हैं तो आपको सिर्फ सात सौ रुपये ही मिलेंगे, उतना नहीं मिलेगा, क्योंकि जो डिपॉजिट अमाउंट है उसी का सत्तर परसेंट मिलेगा। एक क्वेश्चन है कि ट्रांसफ़र केस के का क्या होगा, ट्रांसफ़र का रिसिप्ट भी नहीं आया है, ट्रांसफ़र कैसा ट्रांसफ़र हुआ था उसके बारे में मुझे नहीं पता है। तो यही था कुछ क्वेश्चन। एक है sir my payment status is showing kept on hold based on committee instruction, what I will do. तो आपका जल्द ही वो लोग इंस्ट्रक्शन के बाद आपको बता देंगे, क्योंकि पैसा सभी का आ रहा है। सर हम लोगों का पैसा भी वापस नहीं आया, कैसे आएगा? अनिल भारद्वाज, आपका भी पैसा आएगा, मेल करिए, आपका क्या प्रॉब्लम है आपने तो बताया ही नहीं, तो मुझे क्या पता चलेगा। एक क्वेश्चन यहाँ पे है कि सर नाम फेर हो तो क्या करें? हाँ, इनका तो नाम फेर है, यानी कि नाम में कुछ चेंज है, तो आप उनको ईमेल करिए कि मेरा नाम में ये गलती हुआ है, आप उनको आधार कार्ड या एफिडेविट दे दीजिए, आपका काम हो जाएगा, पैसा आ जाएगा। और इनका है कि सर आरडी का क्लेम कैसे करें, प्लीज़ हेल्प मी। तो आरडी के क्लेम के बारे में मैं बताया हूँ। आरडी का जैसे golden forest या जीपीएल का या जीएफआईएल का होता है, वैसे ही आरडी का भी होता है। हाँ, अगर आरडी का आपका अमाउंट मिस मैच होता है, यानी कि आपका आरडी में लगभग ज़्यादा लोगों का अमाउंट मिस मैच हो रहा है, इस वजह से वो आपको मिस मैच आएगा, तो आप एफ ट्वेल्व जो कीबोर्ड में होता है उसी फंक्शन का की का प्रयोग करके आप अपना अमाउंट डिटेल सिर्फ अकाउंट नंबर से अपना पूरा डिटेल जान सकते हैं। जब आप सिर्फ अकाउंट नंबर डाल करके एफ ट्वेल्व प्रेस करेंगे, उसके बाद मैंने वो वीडियो देख लीजिएगा एफ ट्वेल्व वाला, और जैसे जैसे मैंने बताया वैसे ही कर लीजिएगा, और सिर्फ अपने अकाउंट नंबर से पूरी डिटेल जान सकते हैं कि आपका क्या प्रॉब्लम है, क्या दिक्कत आ रही है और क्या नाम है, क्या कितना अमाउंट आपने जमा किया है। जब वो पूरा आपको पता चल जाएगा तो आराम से जैसे G F I L G P L का फॉर्म भरते हैं वैसे उसको भी क्लेम कर दीजिएगा, आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कमेंट में बताएं सर मेर सर मेरा एक लाख है लेकिन डॉक्यूमेंट्स नहीं है तो मैं क्या करूँ? देखिए इनका एक लाख रुपए है और ये बोल रहे हैं कि मेरे पास डॉक्यूमेंट नहीं है। देखिए अगर आपके पास आपका एक लाख रुपए है तो आप चंडीगढ़ चले जाइए, उनके एड्रेस पे आप उनसे एड्रेस ले लीजिएगा, हम मुझसे एड्रेस ले लीजिएगा या व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज करिएगा, कोई भी एड्रेस दे देंगे वहाँ पे। वहाँ पे आप चले जाइएगा, जाने के बाद आप जिस नाम से डिपॉजिटर नेम बताइएगा, पिता जी दादा जो भी हो उनका नाम बताइएगा और उनसे अकाउंट नंबर जान लीजिएगा। वहीं पे डायरेक्ट क्लेम अकाउंट वो क्लेम कर दीजिएगा, आपका भी पैसा आ जाएगा। और एक है, सर मेरा यूनिक नंबर जनरेट हुआ है पर जब क्लेम स्टेटस चेक कर रहे हैं पर हो नहीं रहा है स्टेटस चेक। तो एक मैं आपको बात बता दूं कि आपका यूनिक नंबर जनरेट हुआ है तो आप जब क्लेम स्टेटस चेक कर रहे होंगे तो आप रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि यूनिक नंबर जब डाल रहे होंगे वो तो सही डाल रहे होंगे, लेकिन जो मोबाइल नंबर है वो सही नहीं डाल रहे होंगे। तो मोबाइल नंबर आप जो मोबाइल नंबर यानी कि आप क्लेम कर रहे थे उसी टाइम जिस जो मोबाइल नंबर डाले थे जिस पे आपका ओटीपी आया था, आप वही नंबर डालिए, यूनिक नंबर और वही मोबाइल नंबर, और फिर एक कैप्चा आएगा, कैप्चा को डालिएगा, आपका क्लेम स्टेटस बता देगा। तो उम्मीद है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर फिर आप लोगों को कोई दिक्कत होगी तो आप मुझे इस वीडियो में कमेंट करिएगा, मैं उसका वीडियो बना करके डाल दूंगा। तो आज के लिए बस इतना ही। और आपने अभी तक ये study with kalim को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक तो इस वीडियो को ज़रूर करिएगा, क्योंकि लाइक ही आप, आप लाइक करते हैं तो हमें खुशी होती है और वही हमारा मेहनत का फल होता है। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।